अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज आपका नया चैप्टर स्टार्ट हो रहा है जिसका नाम है Bioenergetics। बहुत टफ टॉपिक है इसमें और बहुत कॉन्सेप्चुअल है ये पूरा चैप्टर। पहली बार में पढ़ने से आपको समझ में नहीं आता और जब तक आप पहला टॉपिक समझेंगे नहीं तो क्योंकि सारे इसके टॉपिक्स एक दूसरे के साथ इंटरलिंक्ड हैं तो आपको आगे जाके भी कुछ समझ में नहीं आएगी। तो इस चैप्टर को आपको तैयार करना ऐसे है कि हर टॉपिक को समझना है और उसको याद रखना है और उसकी लिंकेज को समझना है जो कि अगले टॉपिक में उसके साथ होगी। तो हमारा जो पहला इसका हिस्सा है Bioenergetics चैप्टर का, वो इंट्रोडक्शन है। और ये इंट्रोडक्शन जो है ये बताता है कि Bioenergetics वो ब्रांच है biology की जो कि क्वांटिटेटिव स्टडी एनर्जी की आपको एक्सप्लेन करती है। एनर्जी की फॉर्मेशन, एनर्जी की कन्वर्जन जो है ये आपको बताती है। लेकिन ये सारा प्रोसेस वो डिस्कस करती है लाइफ में, यानी लिविंग ऑर्गेनिजम्स में, इसीलिए इसको कहते हैं Bioenergetics। अब हम ये बात जानते हैं तमाम दुनिया भर में जो सूरज की रोशनी है वो असल में तमाम तवानाई का मरकज़ है, जिसे हम कहते हैं सोलर एनर्जी। और ये सोलर एनर्जी अगर ना हो तो हमारी दुनिया का निज़ाम नहीं चल सकता। इसकी रीज़न ये है कि इसी सोलर एनर्जी से हमें मुख्तलिफ़ किस्म की एनर्जी फॉर्मेशन जो हैं वो मिलती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल पौधे इसी सोलर एनर्जी को अब्जॉर्ब करते हैं। इसकी प्रेजेंस में उनके जो सेल ऑर्गेनल्स हैं जिन्हें हमें क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, ग्रीन रंग के होते हैं, इनमें क्लोरोफिल नाम का मादा होता है, उसको इस्तेमाल करके क्लोरोफिल को फोटोसिंथेसिस का अमल करते हैं और फोटोसिंथेसिस के अमल के दौरान ये अपनी खुराक तैयार करते हैं। इस खुराक तैयार करने के अमल में ये कार्बन डाइऑक्साइड को इस्तेमाल करते हैं, ये पानी को इस्तेमाल करते हैं और ये ग्लूकोज़ बनाते हैं। ग्लूकोज़ का फार्मूला है C six H twelve O six. Glucose एक कार्बोहाइड्रेट की किस्म है। कार्बोहाइड्रेट्स की किस्मों में से ये मोनोसैकेराइड होती है और इस ग्लूकोज़ के इस्तेमाल करने के साथ साथ फोटोसिंथेसिस के अमल के दौरान जो पौधे हैं वो ऑक्सीजन भी पैदा करते हैं और पानी भी पैदा करते हैं। अब अगर हम जानें कि ये जो Bioenergetics के फिनोमिनॉन हैं ये इस तरह से इम्पॉर्टेंट है कि इनमें ना सिर्फ फोटोसिंथेसिस बड़ी इंपॉर्टेंट है बल्कि रेस्पिरेशन भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो ग्लूकोज बन जाएगी जिस्म के अंदर पौधों में उसको वो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन जिसे हम ओ टू कहते हैं उसे इस्तेमाल करके तो अपनी एनर्जी बनाते हैं। एनर्जी बनाने का जो अमल होता है वो एटीपी प्रोडक्शन होता है और एटीपी हमारी जो एनर्जी है उसकी वो किस्म है जो हमारे सेल्स खर्चते हैं, जो हमारे सेल्स इस्तेमाल करते हैं। तो एटीपी का पूरा नाम है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ये एक रिंग वाला स्ट्रक्चर वाला कंपाउंड है। रिंग वाला जो स्ट्रक्चर है वो ऐसा होता है, आपने केमिस्ट्री में पढ़ा होगा।
और इसमें तीन फॉस्फेट के ग्रुप्स लगे होते हैं और ये वो करेंसी होती है, जैसे हम बाज़ार में जाते हैं चीज़ें ख़रीदने के लिए, हमारे पास नोट की शक्ल में, रुपए की शक्ल में करेंसी होती है जिसे हम हर चीज़ ख़रीद लेते हैं। इसी तरह अगर हम एनर्जी की बात करें तो एनर्जी की करेंसी जो है वो एटीपी है, जो कि हमारे सेल्स इस्तेमाल करते हैं और हमारे सेल्स के अंदर ही ये बनती है। अब हर जानदार के जिस्म में क्योंकि फोटोसिंथेसिस नहीं होती, फोटोसिंथेसिस तो सिर्फ ग्रीन प्लांट्स में होती है जो कि क्लोरोफिल की प्रेजेंस में और कार्बन डाइऑक्साइड को, पानी को इस्तेमाल करके, सोलर लाइट को इस्तेमाल करके क्लोरोफिल के अंदर तो ग्लूकोज बनाते हैं, ऑक्सीजन बनाते हैं और आप बनाते हैं पौधे हमारे पानी, पानी के मॉलिक्यूल्स। तो ये जो पूरा फिनोमिनॉन है रेस्पिरेशन का, ये बाकी के ऑर्गेनिजम्स में तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सब में ही बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन पौधों में फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन जो हैं वो इक्वली इंपॉर्टेंट फिनोमिनॉन है, जो मैंने जैसे आपको यहाँ पर बताया। अब ये जो सारे फिनोमिनॉन हमारे जिस्म में चलते हैं, जिसमें कुछ चीज़ें बनती हैं और कुछ चीज़ें ख़त्म होती हैं, उनको हम मेटाबॉलिज्म कहते हैं। मेटाबॉलिज्म का जो पूरा फिनोमिनॉन है उसके दो हिस्से हैं, एक है कैटाबॉलिज्म और एक है एनाबॉलिज्म। जो कंपाउंड्स, जो चीज़ें एक जानदार के जिस्म के अंदर मौजूद हैं और उनकी जब कांट छांट होती है या वो छोटे टुकड़ों में तकसीम होते हैं या छोटे दूसरे कंपाउंड्स में तकसीम होते हैं या बदलते हैं या टूट फूट का शिकार होते हैं, तो उस अमल का नाम होता है मेटाबॉलिज्म का वो हिस्सा कहलाता है कैटाबॉलिज्म। और मेटाबॉलिज्म का वो हिस्सा जिसमें नई चीज़ें बनती हैं, छोटी छोटी चीज़ें मिलकर नई बड़ी चीज़ें बनाती हैं, यानी इसमें तामीर का काम होता है और इसमें जो है वो टूट फूट का काम होता है। तो तामीर का काम भी बहुत ज़रूरी है कि नई चीज़ें, नए कंपाउंड्स बने जिनकी ज़रूरत है, और कैटाबॉलिज्म भी बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि बड़े कंपाउंड्स टूटेंगे तो उनकी ब्रेकडाउन से नई चीज़ें जो है वो बनाई जा सकेंगी। तो ये बनाने का अमल है और ये तोड़ने फोड़ने का अमल है। एनाबॉलिज्म एंड कैटाबॉलिज्म दोनों मेटाबॉलिज्म के दो हिस्से हैं। अब हम ये बात जानते हैं कि जो ऑर्गेनिजम्स हैं हमारे, इन सब ने जो पौधे हैं वो जनाब सूरज की रोशनी को, सोलर एनर्जी को इस्तेमाल करते हैं और वो ग्लूकोज़ बनाते हैं जो कि एक कंपाउंड है, एक केमिकल है। तो वो सोलर लाइट को केमिकल लाइट में, केमिकल एनर्जी में मुझे कहना चाहिए कि कन्वर्ट करते हैं और उनके लिए यही एनर्जी का मंबा होता है, सोर्स होता है। तो एनर्जी जो है वो मॉलिक्यूल्स में, सेल्स के अंदर जो है सेलुलर प्रोसेसेस को काम करने के लिए चाहिए होती है। जितनी भी प्रोसेसेस एक जानदार के जिस्म में चलते हैं वो पौधे ही हों तो उनको भी एनर्जी रिक्वायर्ड होती है। तो फोटोसिंथेसिस जो है वो भी जनाब पहला एक ऐसा स्टेप है जिसके नतीजे में <clears throat> जो ग्लूकोज़ है वो फॉर्म फॉर्मेशन उसकी होती है और इसके बाद इस ग्लूकोज से आगे कैसे कैसे दूसरे कंपाउंड बनेंगे, कैसे कैसे एनर्जी बनेगी, तो वो सारे एक पूरा साइकिल है जो कि आपको उस साइकिल में भी अलहदा अलहदा स्टेप्स नज़र आएंगे, जैसे कि ग्लाइकोलिसिस है, <clears throat> जैसे कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन है, क्रेब्स साइकिल है, जो कि <clears throat> इंशाल्लाह इस चैप्टर में हमने पढ़नी है। अब आपकी जो बुक है उसमें बताया गया है कि फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जो कि energy poor inorganic oxidised compound of और कार्बन, जिसे हम कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, उसको इस्तेमाल करता है। ये आपको मालूम है कि दुनिया भर में सबसे ज़्यादा जो गैस पाई जाती है हवा के अंदर वो ऑक्सीजन होती है, इक्कीस फ़ीसद होती है, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो भी माइन्यूट मिकदार में पाई जाती है। इसी कार्बन डाइऑक्साइड को पौधे अब्जॉर्ब करते हैं और फिर उसके बाद वो अपनी खुराक तैयार करते हैं फोटोसिंथेसिस के अमल के दौरान। तो वो एनर्जी रिच कंपाउंड बनाते हैं जो कि हमारा होता है ग्लूकोज, और उसके बाद ये पूरे का पूरा जो फिनोमिनन फोटोसिंथेसिस में चलता है ये फिर आगे लीड करता है रेस्पिरेशन की तरफ। तो पौधे बैक वक्त फोटोसिंथेसाइज भी कर रहे होते हैं जैसे कि हम ऊपर देख रहे हैं, और फिर पौधे रेस्पिरेशन भी कर रहे होते हैं। दोनों फिनोमिनन उनमें चल रहे होते हैं क्योंकि सांस लेना भी हर सेल के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर सांस नहीं लेगा तो ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, सेलुलर प्रोसेसेस रुक जाएंगे और सेल डेथ हो जाएगी। जब सेल डेथ हो जाएगी तो टिश्यूज़ मरने लगेंगे, ऑर्गन्स मरने लगेंगे और ऐसा जानदार चाहे वो प्लांट बॉडी हो चाहे वो कोई भी दूसरा ऑर्गेनिज्म हो, ख़त्म हो सकता है। अब रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस का अगर हम एक कंपैरिजन करें तो दोनों में कुछ डिफरेंसेस भी हैं। ये जो इक्वेशन है ये आपको फोटोसिंथेसिस की बिल्कुल बैलेंस्ड इक्वेशन लिख के दिखाई गई है। कार्बन डाइऑक्साइड के छः मॉलिक्यूल्स हैं, पानी के मॉलिक्यूल्स बारह हैं, सोलर लाइट लाइट यहाँ लिखी गई है, क्लोरोफिल यहाँ लिखी गई है, ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड सॉरी ऑक्सीजन के छः मॉलिक्यूल्स बनते हैं और पानी के छः मॉलिक्यूल बनते हैं। अगर आपको पेपर में सवाल आता है कि please write down a balanced equation of photosynthesis, तो आप ये लिखेंगी और आपको दो नंबर पूरे मिल जाएंगे। तो अब हम बात करते हैं रेस्पिरेशन की और फोटोसिंथेसिस की। रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस बड़े इंपॉर्टेंट फिनोमिनन है। जो चीज़ें यहाँ पर मिलकर प्रोडक्ट्स बना रही हैं फोटोसिंथेसिस में, यानी ये रिएक्टेंट्स हैं और वो प्रोडक्ट्स हैं फोटोसिंथेसिस में, इसी को अगर इक्वेशन को हम उलट कर दें, इसमें से लाइट को और क्लोरोफिल को ख़त्म कर दें, तो वो तकरीबन इक्वेशन बन जाती है रेस्पिरेशन की। क्योंकि रेस्पिरेशन में एक जो ऑर्गेनिज्म है वो ऑक्सीजन को इस्तेमाल करता है, ग्लूकोज के साथ उसको मिक्स करता है और जनाब फिर कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, उसको सांस लेने के बाहर, सांस जब बाहर निकालता है जिस्म से, तो उसकी वजह से वो ऑक्सीजन जो है उसको इस्तेमाल करके एनर्जी पैदा करता है और कार्बन डाइऑक्साइड को जिस्म से बाहर खारिज कर देता है। तो ये इक्वेशन अगर हम इस सीक्वेंस में देखते हैं तो ये फोटोसिंथेसिस की है, और अगर इसको तकरीबन उलट कर दें थोड़े से चेंजेस के साथ, जिसमें हम ये हटम ख़त्म कर देंगे लाइट को, क्लोरोफिल को ख़त्म कर देंगे, पानी को तकरीबन ख़त्म कर देंगे, तो वो इक्वेशन बन जाएगी कि ये तकरीबन रेस्पिरेशन का फिनोमिनन है। ये अलहदा बात है कि फोटोसिंथेसिस बजाते खुद एक बहुत बड़ा फिनोमिनन है और रेस्पिरेशन जो है जिसमें ऑक्सीजन ग्लूकोज के साथ मिलकर एनर्जी बनाती है एटीपी की शक्ल में, वो भी बहुत बड़ा ब्रॉड जो है हमारे कंपोनेंट है। अब आप अगर अपनी बुक में देखें जो कि जहाँ ये टॉपिक आपको दिया गया है, वहाँ ये बताया गया है कि फोटोसिंथेसिस जो है वो लाइट एंड डार्क दो हिस्सों में होती है। लाइट इस, उसका वो जो हिस्सा होता है वो सूरज की रोशनी में ही हो सकता है, अगर सूरज की रोशनी नहीं है तो नहीं होगा। और फोटोसिंथेसिस का वो हिस्सा जो डार्क रिएक्शन कहलाता है उसको सूरज की रोशनी दरकार नहीं होती और सूरज की रोशनी के बगैर भी वो हो जाता है। रेस्पिरेशन का जो अमल है वो सूरज की रोशनी सोलर एनर्जी पर डिपेंडेंट नहीं है, वो खुद ब खुद होता रहता है, वो सारा दिन होता रहता है, वो कभी भी स्टॉप नहीं होता। उसमें लाइट और डार्क रिएक्शंस, लाइट का कोई जो इंटरफेरेंस है वो नहीं होती। इसके अलावा जो सेलुलर रेस्पिरेशन है वो सेल लेवल पर होती है। तो दोनों प्रोसेस जो हैं वो एक पौधे में बैक वक्त साथ साथ चल रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर एक ऑर्गेनिज्म जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड को एक्वायर कर रहा होता है ताकि वो फोटोसिंथेसिस कर सके और ऑक्सीजन को वो निकाल रहा होता है इस प्रोसेस के दौरान जो कि फोटोसिंथेसिस हो रही है। तो जो रेस्पिरेशन है उसमें ये जो ऑर्गेनिज्म है ये ऑक्सीजन को हासिल करेगा और कार्बन डाइऑक्साइड को निकाल देगा। इसमें आप देखते हैं कि ये दोनों प्रोसेसेस एक दूसरे के उलट हैं, तो दोनों गैसेस का जो एक्सचेंज है वो साथ साथ चलता रहता है। हत्ता कि एक वक्त आता है कि दोनों गैसेस का जो नेट एक्सचेंज है वो बिल्कुल बराबर हो जाता है और कोई वाज़ेह फ़र्क नहीं रहता। तो जैसे आपकी बुक में ये बात एक्सप्लेन की गई है, जो कि मैं थोड़ा सा आपको पढ़कर भी बताना चाहूँगी। कंपनसेशन पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है और इस पर मैं स्ट्रेस भी करूँगी। दो नंबर का ये भी आपको शॉर्ट में पूछा जा सकता है कि कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होती है रेस्पिरेशन के नतीजे में और जितनी रिक्वायरमेंट इसकी चाहिए होती है फोटोसिंथेसिस में उतनी ये अब्जॉर्ब की जा रही होती है। लेकिन एक वक्त आता है कि दोनों गैसेस का जो तबादला फ़िज़ा में हो रहा होता है दोनों प्रोसेसेस के दौरान, उसमें कोई वाज़ेह फ़र्क नहीं रह जाता, यानी नेट चेंज उसे हम कहते हैं मिकदार का। तो उस पॉइंट को कहते हैं कंपनसेशन पॉइंट और ये आपको दो नंबर का अच्छे तरीके से याद करना होगा इस सवाल को। अब मैं बात करूंगी हमारे जो टॉपिक है उसके अगले हिस्से में कि वाटर और फोटोसिंथेसिस का आपस में क्या रोल है और ये किस तरह से इम्पॉर्टेंट है। हमारे जो साइंटिस्ट थे उनका ये मानना था कि हम पौधों को पानी देते हैं और जो पौधे हैं वो ऑक्सीजन पैदा करते हैं फोटोसिंथेसिस के अमल के दौरान। तो ये फोटोसिंथेसिस में पैदा होने वाली जो ऑक्सीजन है वो कहाँ से आती है? क्या ये पानी के मॉलिक्यूल में जो मौजूद है वहाँ से आती है, क्या ये कार्बन डाइऑक्साइड से आती है? बहुत सारे साइंटिस्ट का मानना था कि पानी से आती है, कुछ का मानना था कि कार्बन डाइऑक्साइड से आती है।
वॉन नील जो एक, एक साइंटिस्ट थे 1930 में इन्होंने एक मफरूज़ा पेश किया कि जी जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो तो फ़िज़ा से पौधा हासिल करता है और जो ऑक्सीजन ये पैदा करता है असल में वो पानी से आती है। तो पानी के मॉलिक्यूल को पौधा स्प्लिट कर देता है, इसको तोड़ देता है। ऑक्सीजन पानी के मॉलिक्यूल से आती है और पानी के मॉलिक्यूल को तोड़ने के बाद वो मज़ीद ऑक्सीजन जो है उसको जो है वो रिलीज़ करता है एनवायरनमेंट के अंदर। यहाँ पर भी हम ये ब्रेकडाउन का जो फिनोमिनन है देख सकते हैं। तो इस मफरूज़े को पूरा करने के लिए, सही देखने के लिए एक तजर्बा किया गया जिसमें आइसोटोप्स का इस्तेमाल किया गया। केमिस्ट्री में आपने पढ़ा हुआ है कि आइसोटोप्स जो होते हैं वो असल एलिमेंट्स के चेंज नंबर्स वाले एटम्स होते हैं। जैसे कि ऑक्सीजन जो है उसका एटॉमिक नंबर जो है वो सिक्सटीन है, लेकिन आइसोटोप जो इसका है उसका नंबर एटीन है। तो दो एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंटल प्लांट्स जो हैं वो इस्तेमाल किए गए थे इसमें, जो आपकी बुक में लिखा गया है। एक जो पौधा था उसको ग्रो किया गया ऐसी एनवायरनमेंट के अंदर जहाँ पर उसको ऐसी कार्बन डाइऑक्साइड सप्लाई की गई जिसमें ऑक्सीजन जो थी वो 18 नंबर वाली थी, यानी आइसोटोप वाली थी। और दूसरा ऐसा पौधा जो है वो लेबोरेटरी के अंदर ग्रो कराया गया जिसमें वाटर उसको ऐसा दिया गया जिसमें ऑक्सीजन 18 नंबर की थी। तो इससे जो ऑक्सीजन रिलीज़ हुई वो 18 वाली, और इससे जो ऑक्सीजन बनी वो भी 18 वाली। लेकिन क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड जो ऑक्सीजन रिलीज़ करता है वो एक्चुअली ग्लूकोज में चली जाती है, तो इसका मतलब है कि जब हम इस आइसोटोप को लोकेट करने की कोशिश करेंगे तो हमने देखना है कि जो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन बन रही है वो कहाँ से आ रही है। जब इस ट्रे, इसको ट्रेस किया गया तो पता चला कि यहाँ से बनने वाले ग्लूकोज में ऑक्सीजन 18 चली गई है और जो ऑक्सीजन आम इसको दी गई थी, पानी इसको नॉर्मल दिया गया था एच टू ओ, जिसमें ऑक्सीजन 16 नंबर वाली थी, तो यहाँ जो ऑक्सीजन पैदा हुई वो 16 नंबर वाली थी। इसका मतलब है कि कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन पैदा नहीं करवाता बल्कि पानी पैदा करवाता है। यहाँ से भी यही बात साबित हुई क्योंकि वाटर को हमने 18 नंबर दिया है जो कि उसका एटॉमिक नंबर है, तो इसने जो ऑक्सीजन पैदा की वो O eighteen molecular oxygen release हुई जिसने रेडियो एक्टिविटी इमिट की और उसको हमने अपने एक्सपेरिमेंट्स के थ्रू डिटेक्ट कर लिया और मालूम हुआ कि जब भी पौधा जब फोटोसिंथेसाइज करता है तो कार्बन डाइऑक्साइड वाली ऑक्सीजन ग्लूकोज में चली जाती है, जबकि पानी से रिलीज़ होने वाली जो ऑक्सीजन है वो मॉलिक्यूलर ऑक्सीजन बन के फ़िज़ा में रिलीज़ हो जाती है। इसके साथ हमारा आज का लेक्चर इख्तिताम पजीर होता है।